रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। हेलो एवरीवन, जब भी आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आप थक जाते हैं, है ना? तो ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि हम लाइफ टाइम सेल्फ मोटिवेट रहे? जैसे कि चैनल का नाम है learnwithmotivation, तो जब तक एक मोटिवेशन नहीं होता तो आपको कुछ भी करने का मन नहीं करता है। तो अपने आप को आज के इस वीडियो में, वैसे तो हम class ninth subject information technology code 402 unit book है, नाम है employability skill, यूनिट है self management स्किल, जिसमें हम टॉपिक कवर करेंगे self management, positive result of self management, self management skills, factor affecting self confidence and self confidence buildup tips. लेकिन आपको मैं बताऊं, ये चैप्टर आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि अगर आप ये चैप्टर नहीं भी पढ़ रहे हो इस क्लास पे, अपने आप को कैसे मोटिवेट करना है, सब कुछ भी अचीव करना है, तो अपने आप को, सेल्फ को कैसे मोटिवेट करना है, क्योंकि आपके लिए अगर आप नहीं सोच रहे तो कोई दूसरा क्यों सोचेगा। तो first start thinking for yourself. Let's start the chapter self management skill. First of all, you should know what is self management. Self management refer to the management of or by oneself, taking of responsibility for one's own behavior and well-being. अपने ही बिहेवियर की जब आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हो तो उसको हम self management बोलते हैं। Okay, it means managing yourself with people. सिर्फ अपने बिहेवियर की नहीं, आप लोगों के साथ कैसा व्यवहार कर रहे हो या आप उनको कैसे कंडक्ट कर रहे हो, अपनी फैमिली के साथ, इंडिविजुअल के साथ, सोसाइटी के साथ, सबके साथ आप किस तरह से व्यवहार कर रहे हो, किस तरह से मैनेज करते हो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, that is called self management. Okay, self manage person एक पेड़ की तरह होता है जो कि अपने साथ साथ लोगों की भी हेल्प करता है, उनकी भी टेक केयर करता है, कंफर्टेबल लाइफ एंजॉय करता है, उसको लीड करता है कंफर्टेबल लाइफ को। The reason behind the promotion of self management, आजकल हर जगह self management की बात की जा रही है, उसका रीज़न क्या है? We do not want the individual to be dependent on the anybody. हम ये नहीं चाहते कि लोग किसी दूसरे पे ही हमेशा डिपेंडेंट रहे और जब भी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आ जाए आप किसी और का मुंह ना देखो, बल्कि आप उस प्रॉब्लम को फेस करो और जब किसी और को, इनकेस अगर किसी और को प्रॉब्लम होती है तो आप उसकी हेल्प करो। Self management में आप अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस कैसे बूस्ट अप करते हैं, डेवलप करते हैं और लोगों की हेल्प कैसे करते हैं, ये भी आ जाता है। Self management आपको लंबे समय तक अपनी पर्सनल लाइफ को किस तरह से हैंडल करना है ये भी सिखाता है। तो Self management में अगर आप ये पिक्चर को आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, आपकी हैबिट्स क्या हैं, आपके मैनर्स कैसे हैं, आपकी नॉलेज क्या है, आपकी इंटेंशंस क्या है, आपके काम, आपकी डीड्स क्या है, ये सब कुछ ही आपका Self management के अंदर आता है। Self management is exhibited by our habit. ये सब कुछ जो मैंने अभी आपको बताया ना, ये सब कुछ Self management के अंदर आता है। अच्छी आदतें आपको सुधारती हैं। अगर आप बचपन से ही ब्रश करना, taking bath, eating balance diet, ये अच्छी आदतें अपने अंदर डाल लेते हो, टाइम से सोना, टाइम से जागना, तो ये क्या बन जाती है, धीरे धीरे आपकी गुड हैबिट्स में डेवलप हो जाती है, है ना। और यही गुड हैबिट्स जो हैं वो हेल्प करती हैं आपको गुड मैनर्स शो करने में। तो that means आप अच्छे मैनर्स शो करते हो क्योंकि आपके अंदर गुड हैबिट्स हैं, गुड मैनर्स हैं, तो आप लोगों की बातें भी ध्यान से सुनोगे, you are a good listener, आप रिस्पेक्ट करोगे, आप शेयरिंग करोगे, प्लीज़ बोलोगे, thank you बोलोगे, तो ये गुड मैनर्स आपके अंदर ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाएंगे। अच्छी आदतों से ही अच्छे मैनर्स आ जाएंगे आपको। और जब अच्छे मैनर्स आएंगे, आप लोगों से अच्छे से बात करोगे, तो डे बाय डे जब हम लोगों से मिलते हैं तो सोसाइटी में हमारी क्या होती है, नॉलेज इंक्रीज हो जाती है। तो हमारी नॉलेज अच्छी होती जाएगी, हमारी अपनी एक सेल्फ एस्टीम डेवलप हो जाएगी सोसाइटी के अंदर, हमारी अप्रोच अच्छी हो जाएगी। धीरे धीरे लोगों को समझ आने लगेगा कि हमारी इंटेंशन अच्छी है और वो हमसे गाइडेंस मांगेंगे। और जितने अच्छे हम काम करते जाएंगे तो that is easy for live a life. हमारे लिए अपनी लाइफ को मैनेज करना और लोगों को मैनेज करना बहुत इजी हो जाता है। तो देखा है सब कितना आपस में कॉरेस्पॉन्डिंग रिलेटेड करता है। That means positive result for self management. तो Self management का पॉजिटिव रिजल्ट क्या आता है? आपके पेरेंट्स, आपके टीचर, आपकी गाइडेंस हमेशा उसी बच्चे से मतलब इंस्पायर्ड रहते हैं जो अपने आप को प्रॉपर मैनेज करके रखता है। आप पूरे दिन के काम ढंग से करते हो, टाइम से सारे काम करते हो, किसी भी काम को डिले डिले नहीं करते हो, ठीक है। शेड्यूल जो भी आपको दिया जाता है, असाइनमेंट मिलता है, कंपटीशन मिलता है, आप पूरे जोश से उसमें पार्टिसिपेट करते हो। तो यहाँ पर आपकी एक सेल्फ एस्टीम बन जाती है, टीचर के ऊपर इम्प्रेशन, पेरेंट्स के ऊपर इम्प्रेशन कि ये कितना ही अच्छा स्टूडेंट है। तो ऐसे अगर आप एम्प्लॉय हो तो आपके ऑफिस में आपके बॉस के ऊपर आपकी इम्प्रेशन अच्छी पड़ती है। It guide the individual और the self monitor their conduct and behaviour student. तो उनके बिहेवियर के अकॉर्डिंग ये पहले से ही जज कर लिया जाता है कि इसका कैसा बिहेवियर है, ये काम कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो धीरे धीरे आपको वो ड्यूटीज़ उसके अकॉर्डिंग, आपके काम के अकॉर्डिंग देते हैं। It helps in self evaluation. आप अपने आप को इवेल्युएट भी कर सकते हो। अगर आप सेल्फ मैनेज कर रहे हो तो धीरे धीरे आप सेल्फ इवेल्युएशन भी कर सकते हो कि मेरे में क्या कमियाँ हैं, क्या खूबियाँ हैं, मेरे लाइफ का गोल क्या है, और आप अपने आप को मोटिवेट करके उन गोल को अचीव भी कर सकते हो। Help in setting the individual goal. आप अपना एक छोटे छोटे गोल सेट करो और उसको अचीव करने के लिए वर्क करो। Direct evaluation of performance, objective resetting and enhance self esteem. ये इवेल्युएशन से जो आप अपनी परफॉर्मेंस में सुधार लाते हो तो इसको से क्या होगा कि आपकी जो सेल्फ एस्टीम है वो इंक्रीज होगी, अच्छी हो जाएगी। इस तरह का जो बिहेवियर होता है ना, वो आपको पॉजिटिव बिहेवियर के लिए फोर्स करता रहता है। अगर आप Self Management करके चलते हो तो आप हर काम टाइम से करते हो, सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप बिहेव करते हो, तो इससे क्या होता है, सेल्फ लर्निंग होती है और सेल्फ लर्निंग करते करते आप गोल को अचीव कर जाते हो। ठीक है, तो सेल्फ रिलायंस, अपने बारे में, अपनी कमियों के बारे में, अपनी खूबियों के बारे में जानने से आपका बिहेवियर सुधरता रहता है। अब Self Management Skills के बारे में हम पढ़ते हैं। Following are the self management skills. ये कुछ Self Management Skills हैं जिससे कि आपका Self Management और अच्छे से आप कर सकते हो। पहला, सेल्फ कॉन्फिडेंस। आपको अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। आप कोई भी चीज़ को अगर अचीव कर लेते हो तो आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता रहता है। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको अलग-अलग एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, कोई नई एक्टिविटी आप करो तो आप वो कर पाओगे तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता जाएगा। आप कोई ब्लॉग लिख लो, कुछ राइटिंग लिख लो, किसी एक्टिविटी को लीड करो, तो उससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता जाएगा। स्ट्रेस मैनेजमेंट, स्ट्रेस मैनेजमेंट मतलब कोई टेंशन है तो आप उस टेंशन को, उस प्रॉब्लम को कैसे डील करते हो, तो साइकोलॉजिकल आपका मतलब आप स्ट्रांग बनते हो। डिफ़िकल्टी को कैसे फेस करना है, चैलेंज को कैसे फेस करना है, इसके लिए देखो सबसे इजी वे है स्ट्रेस मैनेजमेंट का कि आप हर काम को टाइम से करो। जैसे आपको कोई होमवर्क मिला है तो उसको डिले मत करो कि बाद में करेंगे, उससे मैन स्ट्रेस होता है। जब अगर टाइम से नहीं हुआ तो लास्ट मोमेंट में करने में स्ट्रेस होता है। तो आप क्या करो, पहले ही कंप्लीट करके रख लो। इससे क्या होगा कि आपको स्ट्रेस नहीं होगा, तो आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट इजीली हो जाएगा।
इंडिपेंडेंट वर्क, इंडिपेंडेंट मतलब आप अकेले कैसे काम करना है, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट आप कुछ चीज़ों को अकेले शुरू करना करो, जैसे पेपर की तैयारी करते हो, कंपटीशन की तैयारी करते हो, अकेले ही करते हो ना। कुछ डाउट है तो किसी से पूछ लो, लेकिन कोशिश करो कि इंडिपेंडेंटली वर्क करो, हर चीज़ के लिए सब पे डिपेंडेंट मत रहो, अपने छोटे-छोटे काम भी खुद करो। तो इससे आपकी वो जो डिपेंडेंसी वाली आदत है वो छूट जाएगी, आप इंडिपेंडेंट बनोगे। टीम प्लेयर, आप टीम प्लेयर की तरह वर्क करो। नॉर्मली हम टीम में काम करते हैं तो हम भूल मतलब क्या करते हैं कि जैसे शेयरिंग नहीं करते, ठीक है, ग्रुप की प्रोडक्शन नहीं करते, अपने ही बारे में सोचते हैं। जब लेकिन जब अगर आप टीम प्लेयर की तरह वर्क करोगे तो आप सबके कंट्रीब्यूशन का आप रिस्पेक्ट करोगे, है ना। और आपका इफेक्टिव वे में, जैसे कोई काम आपको अच्छे से आता है, आपके फ्रेंड को वो दूसरा काम अच्छे से आता है, तो दोनों मिलके कोई प्रोजेक्ट कर लो, ग्रुप प्रोजेक्ट में आप काम कर लो, टीम में खेलना शुरू करो, तो इससे आपको टीम की अहमियत पता चलेगी, ग्रुप में काम करने की अहमियत पता चलेगी। टाइम मैनेजमेंट, हर काम को टाइम से करना तो हम ऑलरेडी सीख चुके हैं, तो टाइम से करोगे तो इससे क्या होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, टाइम भी सेव होगा, आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। अगर <coughs> टाइमली काम कंप्लीट कर लिया तो आपके पास काफ़ी टाइम रहेगा, आप दूसरे कामों पे भी ध्यान दे सकते हो, है ना। जैसे कि आप प्लान कर लो, आप जब पढ़ाई का टाइम है तब पढ़ लो, जब खेलने का टाइम है आप खेल लो, और अगर आपके काम प्रॉपरली कंप्लीट हो गए तो आप ज़्यादा टाइम रिलैक्स कर पाओगे। तो इसी तरह से आपको प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट करना चाहिए, जिससे पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है। सेल्फ मोटिवेशन, अगर कोई काम आपसे नहीं हो पा रहा तो आप बार बार कहो कि I can do it, I can do it, मतलब आई कैन डू इट मत करो कि मेरे से नहीं होगा, मेरे से नहीं होगा, ट्राई तो करो, मोटिवेट करो अपने आप को कि ये काम मेरे से हो जाएगा, ठीक है। आप लिस्ट बना लो, आप कोई बड़ा काम है उसकी लिस्ट बना लो, जैसे कि कोई लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है, अब उस लॉन्ग क्वेश्चन को आप पॉइंटिंग में लिख लो, फर्स्ट पॉइंट पहले लर्न कर लो, फिर सेकंड कर लो, फिर थर्ड कर लो। तो ऐसे ही कोई बड़ा काम है, कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, तो उसको आप डिवाइड कर लो ना, और फिर छोटे छोटे पार्ट में उसको कंप्लीट कर लो। तो इससे आपको जो जो काम अचीव करते जाओगे, आप अपने आप को मोटिव कर, जब इतना कर लिया तो आगे भी कर लूँगा, जब चार लाइनें कर ली हैं तो दस भी कर लूँगा, ठीक है। ऐसे अपने आप को सेल्फ मोटिवेट करते रहो। पर्सनैलिटी मैनेजमेंट, अपनी पर्सनैलिटी को भी बनाए रखो। जर्नल नीटनेस, जैसे नॉर्मली आप अपने आप को साफ सुथरा अच्छे से ड्रेस करके रखो, अच्छी लैंग्वेज यूज करो, इस तरह से आप अपनी पर्सनैलिटी ग्रूम करो, क्योंकि यही पर्सनैलिटी आपको मतलब आपका इम्प्रेशन क्रिएट करती है।
से अब क्योंकि देखो हर जगह आ रहा है सेल्फ कॉन्फिडेंस, तो हम सेल्फ कॉन्फिडेंस पहले समझ लेते हैं होता क्या है। Realistic belief and trust of individual in one's own judgment, capability and worthiness is self confidence. जब आपको अपने ऊपर पूरा विश्वास होता है और आप अपने आप को जज करते हो, जज मतलब सही जज करते हो, ये नहीं कि गलत गलत फहमियाँ अपने लिए पाल ली, बिल्कुल सही जज करते हो, आपको अपनी खूबियाँ भी पता है और आपको अपने अंदर खामियाँ भी पता है और आप उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हो, उसी को हम सेल्फ कॉन्फिडेंस बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पर factor that help in self, आप सेल्फ कॉन्फिडेंस को कैसे बढ़ा सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं। पहला है सोशल फैक्टर। आप लोगों से इंटरेक्ट करो, फैमिली में इंटरेक्ट करो, सोशल इंटरेक्ट करो, फ्रेंड्स है, रिलेटिव है, टीचर है, मीडिया है, चैट करते हो, एफ पी है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, है ना। तो वहाँ पे लोगों से जब चैटिंग करते हो तो आपको जो एक्सपीरियंस गेट होता है तो वहाँ पे आपका सोशल नेटवर्क अच्छा हो जाता है, थोड़ा कॉन्फिडेंस आता है लोगों से हम कैसे बात कर सकते हैं। कल्चरल एक्टिविटीज़ है तो कल्चरल वैल्यूज़ के बारे में जानो, उनके बिलीव्स के बारे में जानो, कस्टम्स के बारे में जानो। इंडियन तो बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं फैमिलीज वैल्यूज़ को, है ना। तो जैसे कि जो वर्ड चलता है वसुधैव कुटुम्बा, तो इस कस्टम के बारे में जाना, दिवाली फेस्टिवल एक साथ सेलिब्रेट करना, तो इससे क्या होगा, कल्चर वैल्यू के बारे में पता चलता है, उस पर बिलीव होता है और आगे चलकर यही आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस का कारण भी बनता है। फिर है फिजिकल, अगर फिजिकल कोई प्रॉब्लम है किसी को, ठीक है, physical self efficiency, physical activities में पार्टिसिपेट करो। सोशल फिजिक्स एंजाइटी जो अपने अंदर पाल रखा है कई लोगों ने कि ये मैं नहीं कर सकता, यहाँ से मैं नहीं कर सकता, तो वो भी कई बार सेल्फ कॉन्फिडेंस को हार्म पहुंचाता है। तो इस तरह की अगर जो मेंटालिटी आ जाती है कि ये तेरे बस की नहीं है, तुम कर नहीं सकते, आप अपने आप को फिजिकली वीक मानते हो, तो ऐसा मत करो, आप धीरे धीरे इवेलुएट करो, इम्प्रूव हो सकता है तो करो। अब देखो किसी को अगर कोई ब्लाइंड है तो वो ब्लाइंडनेस तो इम्प्रूव नहीं हो सकती, बट वो उसकी जगह कुछ और कर लेता है, ठीक है। तो जो कमियां हैं, अगर फिजिकल कोई प्रॉब्लम है तो उसको ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन आप उसकी जगह एक कोई खूबी तो डला सकते हो ना, और उसकी वजह से अपने आप को डाउन फील कर कर अपना कॉन्फिडेंस डाउन तो नहीं कर सकते। अब जैसे कोई ब्लाइंड है लेकिन वो डिबेट में बहुत अच्छा है, तो वो डिबेट कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकता है। अब क्योंकि मैं ब्लाइंड हूँ इसलिए मैं डिबेट में भी पार्टिसिपेट नहीं करूँगा, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। इससे वो सेल्फ कॉन्फिडेंस उसका डाउन होगा तो वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो फिजिकल नहीं, आप मतलब फिजिकल एक्टिविटीज़ की वजह से अपने आप को डाउन नहीं करना चाहिए, एंजाइटी कोई डर अपने अंदर नहीं करना चाहिए।
Self confidence building up tips. अब सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के कुछ तरीके सीख लो। Mind is like a fertile land. जैसे आप उपजाऊ खेत होता है ना, तो वहाँ जो फसल बोओगे वही आपके चलेंगे। तो आपका जो माइंड है वो भी एक उपजाऊ खेत है। यहाँ आप जो बोओगे वही आपको मिलेगा। अच्छे थॉट अगर लगाओगे तो अच्छी थॉट बनेंगे, बुरे लगाओगे तो बुरे बनेंगे। तो आपको सोचना है कि आपको किस तरह के विचार अपने अंदर लाना है। हमने क्या करा था, रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के घर चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो बार बार अपने आप को बूस्ट करना, मोटिवेट करना, get rid of negative thoughts. आपके मन में जो भी गलत बातें आ रही हैं उसको निकाल दो, अपने माइंड से निकाल दो, ठीक है। आपका जो मन करता है, जिस एक्टिविटी में आपका मन लग रहा है, आप उसमें इन्वॉल्व हो जाओ। आपको चलना अच्छा लगता है, चलो, ड्राइंग करना, गाना गाना, डांस करना, चैटिंग करना, टीवी देखना, पढ़ना, बातें करना, जो अच्छा लगता है वो करो। लेकिन अपने अंदर से नेगेटिविटी को निकालो और पॉजिटिव को इंक्रीज करो। जितने ज़्यादा हो सके उतने पॉजिटिव थॉट्स इंक्रीज करो, क्योंकि जितना ज़्यादा पॉजिटिव रहोगे उतना आप सेल्फ मोटिवेट रहोगे। थिंकिंग पॉजिटिवली, हर बात को एक पॉजिटिव तरीके से सोचो, ठीक है। क्योंकि मुसीबत तो सबके साथ है, लेकिन समझने की बात है, है ना, सोच की बात है। तो जैसी सोच रहेगी वैसे ही आप उस पॉइंट को देखोगे। तो पॉजिटिव थिंकिंग अगर रखोगे, कोई प्रॉब्लम आई तो उसका पॉजिटिव वे देखो कि इससे कैसे सॉल्व करना है, ना कि उस प्रॉब्लम को ही रोते रह जाओ। हैप्पी फील करोगे, ठीक है, इस प्रॉब्लम को ऐसे सॉल्व कर लेंगे, चलो फिलहाल तो प्रॉब्लम आ गई कोई बात नहीं, अगर कंपार्टमेंट आ गई कोई बात नहीं, कंपार्टमेंट है, हो सकता है मैं पिछली बार ढंग से नहीं पढ़ा हूँ, इस बार मैं बहुत मेहनत से पढ़ूंगा और पास हो जाऊंगा। क्योंकि नेगेटिव से कुछ नहीं होगा। नेगेटिव फील करोगे, हाई कंपार्टमेंट आ गई तो क्या होगा, और पढ़ाई नहीं करोगे, मेरे बस की नहीं है, फेल हो जाओगे। पॉजिटिव थिंकिंग रखोगे तो जितने मार्क्स कोई फर्स्ट वाला लाया उससे भी हो सकता है हायर मार्क्स ले आओ। तो think positive can do everything. Staying happy with small thing, छोटी छोटी चीज़ों में भी खुशियां ढूंढो, छोटी छोटी चीज़ों में। बीइंग थैंकफुल, हर एक पर्सन को थैंक यू बोलो, है ना। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है। जितने खुश रहोगे कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता जाएगा। Staying clean, hygiene and smart, अपने आप को साफ रखो, साफ सुथरे रहो, आपके बाल, आपके दांत, आपके हाथ, आपके फिंगर, आपके स्किन, सबको अच्छे से मेंटेन करके रखो। क्योंकि जितना अच्छे साफ सुथरा रहोगे, पर्सनल हाइजीन रहेगी, तो देखो बीमार हो जाओगे तो आपका टाइम वेस्ट होता है। तो बीमार होने से अच्छा अपने आप को प्रॉपर पहले से ही ध्यान रखो।
चैटिंग विद पॉजिटिव पीपल, जो लोग आपको पॉजिटिव बातें देते हैं उन लोगों से बात करो। इंटरेक्टिंग विद पॉजिटिव पीपल, उनसे बातें करें, बात करोगे तो आप में भी पॉजिटिविटी आएगी। कोई सिचुएशन है हैंडल नहीं कर पा रहे हो, जब लोगों से ऐसे पॉजिटिव लोगों से बात करोगे, इंटरेक्ट करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। टॉक टू पॉजिटिव पीपल, जो पॉजिटिव पीपल हैं, जिनकी थिंकिंग पॉजिटिव है, जब उनसे बात करते हो एक प्रोस्पेक्ट, प्रोग्रेसिव आपको प्रोस्पेक्ट मिलता है लाइफ में कि लाइफ को किस तरह से हैंडल करना है। नाउ आप इस तरह की देखो एक्टिविटी भी कर सकते हो कि अपने अंदर की आप स्ट्रेंथ पहले ढूंढ लो, फिर वीकनेस ढूंढ लो। अब वीकनेस आपको पता चल गया, अरे मैं तो अच्छा खाना नहीं बना सकता, तो अब उस वीकनेस को दूर कैसे करना है सीख लो। धीरे धीरे प्लानिंग करो, वीकनेस को ख़त्म करो और स्ट्रेंथ को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाओ। तो इस तरह से आप और पॉजिटिव होते जाओगे। ठीक है, कुछ आप और एक्टिविटीज़ ऐसे कर सकते हो कि आप अपनी जो पॉजिटिव वर्ड्स हैं उनको लिखो, वॉल पे लिखो, जैसे शीशे में देखकर अपने आप को कहो I can do it, I can do it. तो कुछ पॉजिटिव थॉट्स आप अपने आसपास लिख लो और आते जाते उसको पढ़ा करो। पर रिवाइज कर लेते हैं। Self management क्या होता है? Self management मतलब अपने आप को मैनेज करना। अपने आप को कैसे मैनेज करोगे? अपनी हैबिट्स, अपने मैनर्स, अपनी नॉलेज, अपने इंटेंशन, अपने डीड से अपने आप को मैनेज करोगे। ठीक है, दूसरा क्या है? Managing self by people around you. अपने आसपास के लोगों के साथ किस तरह से बिहेव करना है उसको भी मैनेज करना। फिर managing self with resource around you. आपके जो रिसोर्स हैं, आपकी जो जान पहचान है, आप जॉब कर रहे हो या आप जिन लोगों को जानते हो एफबी के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, ठीक है, तो उन लोगों के साथ भी आपके किस तरह का बिहेवियर है उसको मैनेज करना ही Self Management है। नेक्स्ट है आपका positive result of self management. तो Self Management अगर आप रखते हो तो पॉजिटिव रिस्पॉन्स क्या मिलता है? पहला कि आप सेल्फ मॉनिटर, अपने आप को मॉनिटर कर पाते हो, सेल्फ इंडिपेंडेंट बन पाते हो, सारे काम खुद करने लगते हो, ऑनरशिप, अकाउंटेबिलिटी आती है आपके अंदर, आपको लगता है कि हाँ अब ये काम मैं कर पाता हूँ, क्योंकि आपके अंदर Self Management आ चुका है, तो आप सारे काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू करते हो। दूसरा है सेल्फ इवेल्युएशन, आप अपने आप को इवेल्युएट करते हो, आप कहते हो कि मेरा, मैं, मेरा क्या गोल है, सेट करते हो अपना गोल लाइफ का कि मुझे बड़े होकर ये बनना है, मुझे अभी इस, इतने परसेंट मार्क्स अचीव करने हैं। फिर इवेल्युएट सेल्फ, अपने आप को करते हो कि मैंने ये जो काम किया ये सही किया नहीं किया, किया तो वेरी गुड, और नहीं किया तो मैं इसको कैसे इम्प्रूव करूं, ठीक है। और Self Management का पॉजिटिव आता है कि सेल्फ रीइंफोर्समेंट।
अपने आप को रीइंफोर्समेंट करना कि मुझे अपने अंदर इंक्रीज करना है पॉजिटिव बिहेवियर को, क्योंकि पॉजिटिव बिहेवियर करने से लोग मुझे पसंद कर रहे हैं। सेल्फ लर्निंग, अरे मुझे ये चीज़ नहीं आती, मुझे ये चीज़ सीखनी चाहिए। इंक्रीज सेल्फ रिलायंस, अपने आप पे भरोसा करना शुरू करते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट टॉपिक हमने कवर किया था self management skill. Self management करने के लिए कौन-कौन से स्किल होते हैं? पहला है सेल्फ कॉन्फिडेंस, अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस होता है। स्ट्रेस को कैसे मैनेज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आई तो उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है। इंडिपेंडेंट वर्किंग कर पाते हो आप, टीम प्लेयर बनते हो, टीम में काम कर पाते हो, ग्रुप में कैसे काम करना है, कैसे डील करना है वो सीख जाते हो। प्रॉपर टाइम से काम कर पाते हो, टाइम मैनेजमेंट सीख जाते हो। सेल्फ मोटिवेट करते हो अपने आप को, अपने आप को सेल्फ मोटिवेट करना शुरू कर देते हो, कोई काम कंप्लीट करना है अपने आप को मोटिवेट करते रहते हो। पर्सनैलिटी मैनेजमेंट, अपनी पर्सनैलिटी को भी ग्रूम करते हो। जब आपको से-, Self Management का ही पार्ट है कि अपनी पर्सनैलिटी को भी ग्रूम करना है, कैसे उठना है, खाना है, पीना है, रहना है, चलना है, ये सब भी आप Self Management में ही सीखते हैं। Factor affecting the self confidence, हमारे कॉन्फिडेंस को कौन अफेक्ट करता है? पहला है कि सोशल, हमारी सोसाइटी जो है, हमारा सोशल बिहेवियर कैसा है, फैमिली के साथ, फ्रेंड के साथ, स्कूल में, ऑफिस पे, कुलीग्स के साथ, तो कैसा हमारा सोशल बिहेवियर है वो हमारे सेल्फ कॉन्फिडेंस को बहुत अफेक्ट करता है। कल्चर, हमारा कल्चर कैसा है, हमारे मतलब, अ, बिलीव क्या है, फैमिली में जैसे क्या बिलीव चल रहे हैं, कौन से मतलब जो जैसे अगर हमने एक, एक एग्जाम्पल लिया था हमारे कस्टम कैसे, कल्चर कैसा है, तो वो भी हमारे कॉन्फिडेंस के ऊपर असर करता है। फिजिकल, अगर कोई बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, तो उनको फिजिकल प्रॉब्लम है। या कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बोल सुन तो सकते हैं, लेकिन कई बार लोग उसको कह देते हैं कि तू बड़ा पतला सा दिख रहा है, तेरे से तो फूंक मार के हवा भी नहीं उड़ेगी। तो इ-, इस तरह से वो मेंटली अपने आप को, साइकोलॉजिकली अपने आप को सोचते हैं कि मैं फिजिकल वीक हूँ, मेरे बस का नहीं। कोई मोटा है तो तेरे बस के बा-, बात की नहीं है कि तू भाग सके, तू चल सके, या मोटा है तो तू डांस नहीं कर सकता। तो इस तरह से लोग नेगेटिव थॉट दे देते हैं, तो यहाँ पर आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस पे इफेक्ट पड़ सकता है, ये फैक्टर आपको अफेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आप क्या करो कि सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो, आप नेगेटिव बातों को तो एकदम निकाल दो, हटा दो कि ये नेगेटिव अगर कोई बात लग रही है जो आपको हार्म कर रही है, जो आपको टेंशन दे रही है, आप उसको रिमूव करो, छोड़ दो कि ये जो बोल रहा है ये गलत बोल रहा है, वो मुझसे जेलस होता है इसलिए बोल रहा है ऐसा। हर एक की बात तो थोड़ी ना सुनते रहेंगे हम। तो नेगेटिविटी को निकालो अपने घर दिमाग से, अब पॉजिटिव सोचो। ऐसे कैसे भाई मोटे नहीं डांस कर सकते, एग्जाम्पल ले लो तो सेट कर लो अपने कुछ मोरल सेट कर लो कि अगर वो डांस कर सकता है इतना मोटा होके तो मैं क्यों नहीं कर सकता, अगर वो कर सकता है अनपढ़ होके तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो आप अपने कुछ सेट कर लो कि इन लोगों को मैं मतलब एडमायर हूँगा, ये अगर कर सकता तो मैं क्यों। हर सब कुछ आसान है, एवरीथिंग कैन डू। इम्पॉसिबल, देखो इम्पॉसिबल अपने आप में ही क्या कहता है, आई एम पॉसिबल। तो आप बोलो आई एम पॉसिबल, किसी की चीज को इम्पॉसिबल बोलना ही नहीं है। स्टे हैप्पी, खुश रहो, छोटी छोटी चीजों में भी खुशी ढूंढो। आज मैंने साइकिल चला ली है, खुश। आज मैं दस कदम चल गया हूँ, मैं वेट कर, लॉस करना चाहता हूँ, मैं एक घंटा एक्सरसाइज नहीं कर पाया लेकिन मैं दस कदम तो चला। और फिर उसको आगे चैनलाइज करो, बढ़ाओ। आज दस कदम चला है, कल बीस कदम चलेगा, फिर सौ कदम चलेगा। स्टे हाइजीन एंड स्मार्ट, अपने आप को साफ सुथरा रखो और स्मार्ट बनो ना, अपनी लुक को भी अच्छा करो। बी अराउंड पॉजिटिव पीपल, अपने आसपास नेगेटिव लोगों को जगह मत दो, उनसे फ्रेंडशिप मत करो। पॉजिटिव लोग जो आपकी पॉजिटिविटी को बूस्ट करें, आपको कॉन्फिडेंस दें कि हाँ तू कर सकता है। Hope you understand the topic very clearly. Thank you for watching. Stay confident, be happy and stay motivate yourself. Thank you.